एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रहता था। उसका नाम Ramu था। Ramu बहुत मेहनती और सच्चा दिल वाला आदमी था। वह अपने छोटे से खेतों में प्याज, गाजर, मटर और धान की खेती करके अपने परिवार को पालता था। वह अपने परिवार के साथ बहुत खुश रहता था और उन्हें खुशी से ज्यादा कुछ नहीं चाहिए था। एक दिन जब Ramu अपने खेत में काम कर रहा था, वह एक चमत्कारिक दिखाई देने वाली बूंद के नीचे एक छोटी सी चमत्कारिक परी खड़ी देखी। यह परी बहुत सुंदर और प्रकृष्ट थी। उसके पंख हरे भरे थे और उसका चेहरा खिल रहा था। Ramu ने परी को देखा और अचंभित होकर चिल्लाया, वाह, कौन हो तुम और कैसे आ गई? परी ने धीरे से हंसते हुए कहा, मैं एक प्रकृति की रक्षणी परी हूं। मैंने सुना है कि तुम बहुत मेहनती और दयालु हो, इसलिए मैं तुम्हारे लिए एक वरदान लेकर आई हूं। Ramu खुशी से भर गए और बोले, आपकी कृपा के लिए धन्यवाद महारानी। कृपया मुझे एक छोटा सा बच्चा दे दो। मेरे परिवार का वो बहुत बेताबी से इंतजार कर रहा है। परी ने Ramu को एक छोटे से बच्चे को गोद में लेकर उसे वरदान देने के लिए कहा, यह तुम्हारे बच्चे का रूप लेगा, लेकिन ध्यान रखना, जब भी वो खुशी और सच्चाई से हंसता है तो उसके पंख और चेहरा चमक उठते रहेंगे, लेकिन जब वो किसी बुरे काम को करता है तो उसके पंख धूले रहेंगे और उसका चेहरा अंधेरा हो जाएगा। यह तुम्हारे बच्चे के साथ सच्चाई और ईमानदारी का परख होगा। Ramu धन्यवाद करते हुए अपने बच्चे को गले लगाया और परी की ओर देखने के लिए तैयार हो गया। बच्चा खुशी से हंस रहा था और परी की ओर देखते ही उसके पंख हरे भरे हो गए और चेहरा चमक उठा। इसके बाद से Ramu और उसके परिवार का जीवन बहुत सुखद और आनंदमय हो गया। उनके छोटे बच्चे ने हमेशा सच्चाई और ईमानदारी के मार्ग पर चलना सीखा और हर काम में मेहनत करने का महत्व समझा। वह गांव के लोगों के दिलों में बस गया और सभी उसे अपना बेटा समझते थे। एक दिन Ramu और उसके परिवार ने एक विदेशी यात्री को गांव में आकर्षित किया और उसके लिए एक भोजन का आयोजन किया। Ramu ने इस यात्री का अतिथि सत्कार किया और उसे अपने घर में आमंत्रित किया। भोजन के दौरान यात्री ने Ramu से पूछा, तुम्हारे बच्चे क्यों इतने प्रकाशमय हैं और तुम्हारे चेहरे पर सदा हंसी रहती है? Ramu ने बताया, महारानी, यह एक परी की कृपा का फल है। हमने एक छोटे से परी से एक वरदान प्राप्त किया था जो हमारे बच्चे के साथ सच्चाई और ईमानदारी का परख होता है। जब हमारे बच्चा सच्चाई का मार्ग अनुसरण करते हैं तो उनके पंख हरे भरे और चेहरा चमकदार रहता है। यात्री ने Ramu के बच्चे के प्रति विश्वास दिखाया और उनके विचारों का सम्मान किया। वह उन्हें धन्यवाद देने के लिए खड़े हुए और Ramu को धन्यवाद देने के साथ-साथ परी को भी धन्यवाद दिया। इस तरह Ramu और उसके परिवार को परी का वरदान बहुत खुशियों से भर दिया गया।
वे अपने खेतों में मेहनत करते रहे, अपने परिवार के साथ समय बिताते रहे और सदैव सच्चाई और ईमानदारी का मार्ग पर चलते रहे। उनके खुशी का सच्चा राज था कि वे प्रकृति की वास्तविक खजाने का सामंतर्व करते थे।